असलाम अलेकुम फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे कोकरनट चोकलेट गॉल्फ सबसे पहले हम कड़ाई में एक कप दूद दालेंगे इसमें दालेंगे एक वाटी शक्कर शक्कर को हम अभी पिगला लेंगे शक्कर पिगल चुकी है अब मैं इसमें दालूँगी कोकोनट पाउडर अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी इसमें जो गीला पन है उसे हम सुका लेंगे अभी ये हो चुका है हम गैस बन करके इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे ये ठंडा हो चुका है अब हम इसके बॉल्स बना लेंगे आप कोई भी साइस के बना सकते हैं ये देखिए ऐसे साइस के हमें बना लेंगे है को Icast हम समयरे सारे बॉल्स बनकर तयार हो चुके है अब हम चौकलेट को पिगला लेंगे है चौकलेट पिगलाने के लिए मैंने एक डेक्डसे में पानी रखेंगे अब इसके उपर रकूंगे मैं चौकलेट का बॉल्स मubby देखिए चौकलेट पिगर रएए है हम चम्मस से अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे चॉकलेट अच्छे से पिगल चुकी है अब मैं इसे गैस पे से उतार लूँगी इसमें मैं मिलाऊंगी बारीक कटे हुए काजु और बदाम इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी अभी हम बॉल को चॉकलेट में डिप कर लेंगे इसे हम अब एक प्लेट में रख देंगे इसी थरह हम सारे बॉल को डिप कर लेंगे सारे बॉल चॉकलेट में डिप हो चुके हैं अब मैं इसे 2-3 घंटे के लिए फ्रीज में रख दूगे माशालला कोकोनेट चॉकलेट बॉल्स तयार हो चुके हैं वीडियो पसंद आए तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में जरूर बताना कोकोनेट चॉकलेट बॉल्स कैसे बने अल्लाह अपेज